हालो एफ्रिवान आएम रिचा यूर वाचिंग परचम आजको जो सेशन है वो मन्थली करन्ट अफेर सेरी से रिलेटेट सेशन है क्योंकि हम पूरे ऑक्टोबर मन्थ में इन चार काटिगरीज को डिसकस करने वाले हैं अक्तोबर 2023 में जितनी भी बुक्स इंपोर्टन्ट रिलीज हुई हैं जो एक्जामनेशन परस्पेक्टिव से हमें पढ़नी चाहिए उनका डिसकॉशन करेंगे अब बहुत इंपोर्टन काटिगरी है ना सिर्फ वन दे एक्जामनेशन के लिए पर स्टेट सिविल्स यूप नोबेल प्राइज एक बहुत इंपोर्टन अवार्ड है जो इस महीने दिया गया तो उसके अलावा भी बहुत सारे राशनल इंटरनाशनल अवार्ड है डिसकाशन करेंगे अपोइन्मेंट्स अगैन वन दे एक्जामनेशन के लिए बहुत बहुत इंपोर्टन्स रखती है ये काटेगरी और कुछ इंपोर्टन अपोइन्मेंट्स हुए हैं बी आरो को नए चीफ मिले हैं डेप्यूटी नेवल स्टाफ जो है डेप्यूटी चीफ जो है नेवी के वो अपोइन्ट हुए है उसके अलावा बहुत सारे अपोइन्मेंट्स हैं जिनको एक्स्टेंशन मिला है या फ्रेश हुए हैं डिसकाशन में देखेंगे और ओबिच्वरी ये एक ऐसा सेक्शन है जहां से एक्जाम में क्वेशन देखने को मिल जाता है क्योंकि जो भी इ जो सेशन है ये कौन से एक्जाम्स के लिए इंपोर्टन है ओल वन डे एक्जामेनेशन आप सेंट्र लेविल के दे रहे हूं अगर आप सिवल्स दे रहे हो स्टेट के तो भी आपको पूरा देखना है अगर आप यूपी सी सिवल्स देख रहे हैं तो यह अवर्ड वाली काटेगरी आप देख लीजेगा यह इंपोर्टन है बाकी बुक्स अपॉइन्मेंट ओविच्वरी से आपको जाधा लेना देना नहीं होता है बाकी सारे बच्चे पूरा देखें अच्छा ओके नई बच्चों को मैं वापिस बता दूंगी कि हम हर महीने फाइव तू सिक के अंदर पूरे महीने का करन्ट अफेल लेकर के आते हैं यह अलग अलग सेक्च्छन या काटेगरीज होती है ठीक है यह आपस में लिंक्ड पार्ट्स नहीं होते हैं काटेगरीज होती है एक काटेगरी अमने अलड़ी कवर कर ली इंपॉर्टन देम्स की यह दूसरा एक स दिस्क्रिप्शन में नीचे जब टाइटल होता है जहा हमाँ क्लिक कीज़े तो आपको पुरा डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा हर एक लिंक मिल जाएगा इंपॉर्टन प्लेलिस्ट का आप जाकर के देख सकते हो अब यह जो फाइड तो सेग्मेंट्स होते हैं इनका एक सिंग्डल कंसॉलेडेटिट पीडिएफ होता है जैसे मन्थली मैंजीन भी कह सकते हो वह आपको परच्रम क्लासस डॉट इन पर मिल जाएगी यहां पर आपको एक आई बटन मिल रहा होगा उस पर आप क्लिक कर लिजएगा ठीक है अभी यह अप्लोड नहीं हुई होगी फ और फिर भी अगर आप बार-बार बाई करते हैं तो वी वुड अडवाईज कि आप बैंक्स या सब्सक्रिप्शन की तरफ मूफ कर जाएए सिर्फ करंट अफेर का चाहते हैं तो 2023 CA सब्सक्रिप्शन है पर्चा मैप पर मिल जाएगा सारे करंट अफेर के PDF एक जगी मिल ज इनका आज के वडियो में मिलेगा लेकिन अगर आप डेली CA, वीकली CA फॉलो कर रहे हैं तो I would want you to answer it in the comments section नहीं भी आता गूगल करके answer केजे क्योंकि किसी question को search करेंगे उसका answer दिमाग में टिकेगा exam time में easily recall होगा तो ये महनत भी अगर आप करना चाह रहे हो कर लो उसको मै जो उनके head है, director general है, वो मिले हैं, तो कौन बने है नए BRO प्रमुख आपसे पुछा जा रहा है, इन चारों में से जो भी आपको right answer लगता है, जल्दी से comment section में लिखे former CEC यानि Chief Election Commissioner, Dr. Manohar Singh Gill, former CEC रह चुके Dr. Manohar Singh Gill, who passed away recently received Padma Vibhoshan in which year? अब यह देखिए, सवाल इस तरह से बनता है, वो भी चोरी section के अंदर से, तो Dr. Manohar Singh Gill, जिनका हाली में निधन हो गया, उनको परमे विभूषण मिल चुका है, कौन से साल में मिला है या आपसे पूछा जा रहे है, वंडी exam के अंदर usually साल वगेरा से related question देख लिये जाते ह कि नहीं आता, सर्च कीजिए, कुछ महनत नहीं करना चाहते है, कोई बात, वेट कीजिए, मैं आपको बताने वाली में, तो चालो, अब हम बढ़ेंगे हमारी पहली category की तरफ, books and authors, और उससे पहले जाए, छोटा सा प्रिल्यूडी, आट से नौ सेकेंड का, ताकि सारी कोर् I am waiting here, to begin this session with you. All right, so welcome back, चलिए, so books and authors शुरुवात करते हैं, सबसे पहने देखते हैं, Vivek Agnihotri launches his latest book, The Book of Life, book का पूरे टाइटल का है, The Book of Life, My Dance with Buddha for Success, ये राह कवर, तो book of life तो main title है, उसके बाद ही नीचे जो आपको दिख रहा होगा ना, बहुत हलका सा, right, इसको subtitle बोल दीजी, तो इसके बाद ही पूरा title complete माना जाता है, बट main title is The Book of Life, तो question कैसे आएगा, The Book of Life, किस ने लिखी है, या इन चारों में से, या तीनों में से, Arnold Vivek Agnihotri की कौन इनसी book हाल ही में release हुई, इस तरह से आपको सीधे-सीधे question देखने को मेलेगा, तो Vivek Agnihotri एक popular face है, क्यों क्योंकि कश्मीर फाइल से बहुत ज़्यादा सुर्खियों में आ गये तो इनको आप पहचानते हो, तो सीधे association किया जा सकता है, The Book of Life, टेक्नीक की ज़रुत, निमो पावर नहीं हूँ, आपकी थोड़ी बहुत जो जेनरल तरीके होते हैं, memorize करने के उसको भी use कीजिए, जहां difficult लगता है, रटना या repeat method या wrote method से याद करना, तो वहां निमानिक्स लगा लेज़े, ठीक है, चले, The Book of Life, My Dance with Buddha for Success, किस ने लिखी है, Vivek Agnihotri ने लिखी है, ऐसे ने लिखी है कि भई ठीक है, कश्मीर फाइल के पहले और कश्मीर फाइल के बाद क्या क्या हुआ, मैंने उस से रिलेटेड एक बुक लिख दी, छोटा सा हिंट आप ऐसे भी use कर सकते हो, इसके अलावा, Vivek Agnihotri ने रिसेंट्ली एक medical drama film डिरेक्ट की है, उस फिल्म का नाम ह है, The Vaccine War, होगी 2023 के अंदर ही, अब हालकि ये बुक से रिलेटेड नहीं है, लेगन ये जो The Vaccine War movie इन और ने डिरेक्ट की है, वो एक किताब के उपर बेस्ट है, तो वो भी देख लेते हैं, बुक का टाइटल है, Going Viral, Making of Covaxin, The Insight Story, और ये जो किताब है, ये किस ने लिखी तो अगेन ये जो बुक है, ये आ जाती है, इंपोर्टन हो जाती है, रिटेन बाई बलराम भारगव, बलराम भारगव, तो बीबी ने लिखी है, इनकी बीबी ने नहीं लिखी है, पर बलराम भारगव ने लिखी है, Going Viral, Making of Covaxin, और उसी के उपर उन्हों ने एक बुक, मुवी बना दी, मुवी दी वाक्सीन, उसके अलावा, दे स्टोर, दे बुक आफ लाइफ, ये जो है, दे बुक आफ लाइफ, ये लिखी है, विवेक रंजन अगनी होटरी ने, आज थोड़ा से एनेजी मेटर आपको डाउन लग सकता है, पता नहीं क्या ये हर बार का है, बट एक रिच्वल जैसा बन गया है, कि जैसे ही मंतली करंट अफेर का टाइम आएगा, और मैं प्लान करूंगी कि आपको बहुत जल्दी वाइंड अप करवा दे, और कुछ न कुछ मेडिकल एमर्जनसी आई ही जाती है, लास्ट मन्थ इट वस विद माई दॉटर, दिस म साथ गाप आगया, बिकर्स हेल्थ साथ नहीं देती है, तो कुछ नहीं कर सकते हैं, पहला सुख निरोगिक आया, और वो सुख अगर गुम जाये, तो दिक्कत होती है, तो टेक गुड केर अफ यॉरसर्फ, I am also trying to do that, चलो, नेक्स बुक की तरफ मूफ करते हैं, अब देख गई थी, और उन सबकाई कमपाईलेशन कलेक्शन है, जो इस बुक के अंदर लेकर के आए हैं, ओथर्स, आलोक, भला एंड चंदरप्रकाश देवल, ठीके, तो अब याद कैसे करेंगे, इतना तो आपको याद रखना पड़ेगा, द महाभारत मेवारी मिनियेचर पेंटि होता है वो, तो ये महाभारत पेंटिंग जो है, वो खराब हो गई, आप चंदरप्रकाश साब उन से दो रहे हैं, ऐसे याद रख सकते हैं, चंदरप्रकाश देवल, या फिर अब, अब CD में ले आए भई, CD, A, B, आलोक भला से आप ले सकते हो, अब, और CD, अब महाभारत की जो पेंटिंग जैना, CD में ले आए, ये बुक फॉर्म में, पेंटिंग फॉर्म में मतलाई, इस तरह से छोटा सा हिंट आप उठा सकते हो, तो चलिए, अब इसी लाइट में समझिएगा, विकाज यहाँ पे आपको अल्ला बक्ष भी दिखेंगे, यहाँ पे आपको च इन्होंने पेंट किया था, इन पेंटिंग्स को, मिवार पेंटिंग्स को, और उन ही का पुरा कंपाइलेशन, चंदर प्रकाश और अभ यानी आलोग भला ली करके आ है, फोर वॉल्यूम सेट है, बुक्स का, that is the only thing you have to remember, चलते हैं आंगे, The Reverse Swing, Colonialism to Cooperation, किताब का नाम क्या है, The Reverse Swing, यह रही The Reverse Swing, और किसने लिखी है, अशोप टंडन, स्विंग्स को, जूलते थे न, जूला, ठीके, आप स्विंग जूल रहे हैं, पीछे टंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटंटं हो जाए गए का, और इस बुक के अंदर, बेसिकली, जो इंडो-UK relations रहे हैं, यानि बिटिश और इडिनियन relations रहे हैं, इंडिपेंडन्स के पहले के, और अब कैसे-कैसे हमने प्रोवर्स किया, वो सारा डिस्कॉशन हुए, लौंज किसने किया इस किताब को, हरदीप ने किया है, जो कि हमारे Union Minister of Petroleum and Natural Gas है, ठेक है, Housing and Urban Affairs भी है, हाँ, वो भी है, सो ये पिक्चर है, जो इन्होंने लौंज की थी न, उसकी चलिए, फॉर्मर RBI गवर्नर, रगुराम राजन्स नियर बुक, Breaking the Mold, अभे रिलीज नहीं हुई है, डिसेंबर के अंदर रिनीज उनके कई बार नेर्स में हम इनको पढ़ते हैं, फॉर्मर RBI गवर्नर रह चुके हैं, इन्होंने साथ में रोहित लामबा जी के और बुक लिखी है, Breaking the Mold, तो रगुराम राजन जी को आप ऐसे देख सकते हो, कि इन्होंने वाइल बिंग दिया RBI गवर्नर काफे सारे जो म किया है, सुरागुराम राजन और रोहित लांबा, Breaking the Mold, Re-imagining India's Economic Future, तो क्या हमारा फ्यूचर हो सकता है, Economic Angle पे उसके बार में इसमें बात की गई है, पिये मोधी रिलीजेस थ्री बुक्स आट तुलसी पीठ इन चित्रकूट MP, तो सबसे पहली बात तो यह आ जाती है, त तुलसी पीठ है, चित्रकूट मध्यप्रदेश के अंदर, वहाँ पे पिये मोधी साहब ने विजिट किया और तीन किताबों का रिलीज या अनावरन किया है, यह किताबे तीनों ही किताबे, किन के दुआरा लिखी गई है, यह लिखी गई है, रामभद्राचारे जी महरा के दुआरा, ओके और रामभद्राचार जी महराज जो है, वो पद्म विभूशन से सम्मानित हो चुके हैं, 2015 के अंदर, काफी सारी बुक्स नोंने लिखी हैं, संस्कृत में बहुत, यह दो महीने की आयो महीं, यह है टर्न ब्लाइंड, इनकी इंदृष्टी चली गई थी लेकिन फिर भी यह ब्रेड लिपी से नहीं काम करते, सो सुन करके और प्रवचन मगरा करते हैं, तो चलिए, इनिका जो तुलसी पीठ है, उसी में तीन किताबे रिलीज की गई हैं, अश्टा ध्याई भाश्य, अश्टा ध्याई तो पहले से हैं, लेकिन अश्टा ध्याई इन्होंने इसको इसको इस्टाबिश किया, गुब तर लोड्स ओफ वांखेडे, टेल्स बिट्वें तू टाइटल्स, नोच ऑफ वांखेडे इन्होंने मिलके लिखिए तो देखिए वान खेड़े तो वान खेड़े है ना ये दो टम्स बहुत स्ट्रॉंगली आ रहे हैं ना वान खेड़े तो डब्ल्यू डब्ल्यू खेड़े से कौशिक और कौशिक और डब्ल्यू व रमल आपको ने एक्जाम के अंदर चार चोटे-चोटे हिंट पकड़ते चलो फिर mcq जब आप लगाओ के आपको सामने options मिल जाएंगे बहुत easy हो जाएगा आपके लिए चीज़े निकालना mcq की practice करणी है तो आप सवाल करके e-book है परचम आपके उपर आपको मिल जाएगा पूरा अन्वल सब्स्रिप्शन भी नहीं तो आप टेलिग्राम पे जाएगे अगर आपको कुछ परचेज नहीं करना ठीक है no problem आपकी तैयारी होनी चीज़े that is important है आप टेलिग्राम पे जाएगे हर दिन वहाँ पे 5-5 questions की quiz डाली जाती है वो practice कीज़े तो questions निकालते चलिए it is really important चलो आ जाओ वापस so farmer Indian cricketer W.V.Raman और R.Kaushik द्वारा लिखी गई the Lords of One खेड़े और इसके अंदर Indian cricket कैसे एवाल गए हमने जो हमारा पहला World Cup जीता था 1983 में उससे लेकि अभी तक Indian cricket कैसे कैसे एवाल गए है इसके बारे में बात की गई है so यह हो गई हमारी पहली category समा ठीके किताबें बहुत सारी release होती है लेकिन आपको सब नहीं पढ़ना होता I always say complete नहीं पढ़ना है sufficient पढ़ना है complete जैसे कोई टर्म नहीं होती myth है मिथ्या है ब्रहम है complete आप general knowledge current affair कवर कर ही नहीं सकते है sufficient कीजे जितना आपके exam के लिए sufficient है जितना cutoff निकालने के लिए sufficient है जितना merit ranking में आने के लिए sufficient है बस उतना ही हमको पढ़ना होता है और सब important कवर हो किया है ठीक है चलते है अगली category की तरफ appointments और उससे पहले yes I have to share one piece of information and that is about SSC general awareness target 2024 course जो कि already आप पर्चम आप पे आपके लिए पब्लिश कर दिया गया है काफी सारे बच्चें डोल हो रहे है जिनको जानकारी नहीं उनको मैं बता देती हूं कि अगर आप SSC की तयारी कर रहे है for the year 2024 तो 2024 की अगर आप बात करेंगे most probably आपकी exam calendar July से start होगा ठीक notification आपका March April में आजाएगा अगर आप उस पूरे calendar के अंदर कोई भी exam देने वाले हो और general awareness की तयारी करनी है यानि history, geography, quality, economy, science, static GK तो ये पूरा का पूरा package आपके लिए available है individual subjects भी available है इसमें static GK वाला जो पूरा portion है वो मैं deal कर रही हूं बाकि सारे subjects अलग इलग faculty कर रहे है introductory video free है वो जाकर के देखे हर एक subject का एक एक lecture free है जाकर के देखे हर एक subject का एक पूरा syllabus दिया हुआ है जाकर के देखे और उसके बाद decide कीज़े आपको लेना है नहीं बहुत सारे features इस बार है और अगर आप रिचा 15 quote यूज़ करेंगे instant 15% off हो जाएगा अगर आप लेना चाह ने इतने comprehensive तरीके से इसबार डील किया हुआ है स्टाटिक जी कि I am taking जिसमें hundred से भी जादा topics I have covered for you last time के हिसाब से काफी updated course है काफी advanced course रहे का आपको बहुत डीटेल में discuss किया बेकुज SSE बहुत question यहां से पूछता है sports को काफी अच्छे से हमने कवर किया है because मतलब करेंगे यह phased manner में आएगा ठीक इसका पूरा calendar है सब कुछ आपको इखटे ही नहीं मिल जाएगा calendar के हिसाब से मिलेगा calendar देखिएगा कुछ बहुत आता है क्वेरी concern आती है तो पर्चम आप पे आप पूच सकते हो SSE के तयारी के नहीं कि आपके लिए पीवाइक्यू बुकलिट भी है जो आपको पर्चम आप पे मिल चाहेगी so go and check out पर्चम आप बहुत कुछ यहां नहीं बता रही हूं हमारे lecture का time waste होगा I do not want to do that but you can go and check out PYQ बहुत important होते हैं बिना इनको पढ़े आप एक्जाम नहीं देना चाहिए आपको so please go and check it out ठीक है I'm not taking much time to inform you बस मैंने आपको बता दिया अब जादा जानकारे आपको चाहिए पर्चम मैप पे जाहिए सारे वीडियो आपके लिए वैलेबले इंट्रॉक्शन के वो देखी फिर भी समयन नहीं आथा पर्चम मैप पे चाट कीजे पर्चम क्लासर 060 gmail.com पे mail कीजे वीडियो के बीच में ही कही मैं आपको बता दूंगी contact number भी आप हाँ पे call what sound भी कर सो ठीक है चलो lot आते हैं appointment शुरू कर पहला appointment देखते है गर्मेंट extends the tenure of CBDT chairman CBDT क्या है Central Board of Direct Taxes Central Board of Direct Taxes indirect taxes का भी होता है यह direct taxes का है तो इनके चेर्मेन है कौन है इनके चेर्मेन नितिन गुपता जी कौन है नितिन गुपता जी उनका tenure और बढ़ा दिया गया कब तक के लिए June 30, 2024 के लिए तो नया appointment नहीं है यह appointment पहले भी था tenure एक्स्टेंट हो गया है ठीक है चलिए CBDT क्योंकि हमने बात की है तो कुछ static portion देख लिए थे प्यक्स एक्जाम में सिर्फ करण से सवाल नहीं बनते हैं करण से related static पूछ लिया जाता है ठीक है तो जो CBDT आता है वो Central Board of Revenue Act 1963 के तहत एक statutory authority है और Department of Revenue जो की Ministry of Finance के अंडर में आता है उसका एक हिस्सा है इसको चेर्मे head करते हैं और साथ में 6 members की एक पूरी body भी होती है यह tax rate suggest करते है tax rates क्या होने चाहिए नहीं होने चाहिए उसके उपर security work करती है में नेक्स गर्मेंट extends tenure of SBI's chairman दिनेश खरा तिल August 2024 तो दिनेश खरा जी जो कि SBI के chairman थे पहले भी थे अब उनका tenure एक साल के लिए मतब आल्मोस एक साल के लिए तो नहीं बूलेंगी पर August 2024 तक के लिए बढ़ा दिया गया है ठीक है तो again fresh appointment नहीं है लेकिन SBI कि अगर हम बात करें तो थोड़े से stat देख लेते हैं SBI की शरुआत किस bank के नाम से होती है किस तौर पे होती है Imperial Bank of India के तौर पे होती है जो कि बाद में जाकर क ठीक है 1st July 1955 में जाकर के ये State Bank of India की तरह existence में आता है ठीक है चल लिफ्टनेंग जिंडरर रगु स्रीनिवासन इस दे न्यू बी आरो चीफ ब्रो फोस्ट दब्रो यहा तो स्रीनिवासन तो यू ब्रो बॉल सकते हो ब्रो बॉल सकते हो ब्रो बॉल बॉल सकते हो ब्रो बॉल जो हमारे border areas हैं महां पर जो भी infrastructure बनाने का काम होता है border roads organization देखती है और उसके जो चीफ है वो अब कौन बन गए है रगु स्रीनिवासन तो रगु ब्रो विल बी लीडिंग बी आरो ना इन्होंने किसको रेप्लेज किया है Lieutenant General Rajiv चौधरी जी को विकुस इनका superannuation हो गया थ तो 1960 के अंदर इसकी शिरुवात हुई थी है इसको रेज किया गया था बाय पंडित जवारलाज नहीरू और इनका में काम ही यह था कि हमारे जो border areas है 39 वाला हो गया नौर्थ हो गया महा पर जो भी development working को speedy करने के लिए अलग से body होनी चाहिए ठीक है और ही किसके अंडर में आती है ministry of defense के अंडर में आती है चलते है इसका administrative control जो भी है वो ministry of defense सौगात गुपता यह सौगता नहीं है English में लिखते हैं तो इधर उधर वो जाती है न स्पेलिंग से pronunciation काई बार नहीं समझ में आता यह है सौगात गुपता तो सौगात गुपता इस दो new chairman of ASCI what is ASCI it is advertising standards council of India जो advertising होती है उसके भी standards होते है उसके पैमाने होते हैं आप उस पर खरे उतर रहे हो नहीं उतर रहे हो आपको सारे parameters फुलफिल करने होते हैं तो ही आपके advertisement को approval मिलता है तो ASCI जो होता है उसके head यानि chairman के तौर पे सौगात गुपता जी आ गया है सौगत नहीं करोगे हमारा इसे कर सकते हैं कि हाप कुछ भी देख रहे हो हर थोड़ी देर में add आ जाता है कई बच्चे वीडियो में भी complain करते हैं माम हमार को बहुत सारे add दिखते हैं वो add हम algorithm से चलते हैं मतलब हम decide नहीं करते कि एक बच्चे को 10 add दिखे हम place कर देते हैं कुछ बच्चों को दो ही द अगर वो paid platform पे नहीं है तो material मिलेगा 15 मिनिट का add मिलेंगे 15 मिनिट के हैं तो add में सौगत नहीं करोगी से सौगात याद आप रख सकते हैं ASCI जो है voluntary self-regulatory organization है और इसका main काम क्या है advertising industry को regulate करना 1985 में existence में आई थी 1985 I hope आपके लिए थोड़ा से easy है आद करना मैं हर बार बता देती हूँ मेरा birth year है 1985 तो मेरे लिए तो easy है I hope मैंने आपको भी easy करवा दिया होगा काफी सारी चीजें जहां कहीं में 1985 बाता है उससे एक साल पहले एक साल बाद आता है मैं अपने birth year से को relate करके याद करवा देती ASDAI का establishment year इतना important नहीं है छोड़ देजिए उसको चलिया Center extends Amit Agarwal's tenure as CEO of UIDAI for one year अब देखिए UIDAI आदार काड़ों गेरा जो बनाती है UIDAI Unique Identification Authority of India UIDAI के जो CEO थे already वो Amit Agarwal जी थे ठीक है Amit Agarwal थे ही इनका tenure बढ़ा दिया करा है आदार की starting AA से होती है ना AADHAR तो इसी AA से मैंने आपको याद करवा रखा था Amit Agarwal और ये Ministry of Electronics and Information Technology के अंडर में UIDAI आती है Statutory Body Vice Admiral Tarun Sobti not Sobti, Sorry Vice Admiral Tarun Sobti जो है He has been appointed as the Deputy Chief of Naval Staff Navy के अंदर Deputy Chief अब यही पर बताती है जल्दी से Who is the Chief of Naval Staff? Come on Who is the Chief of Naval Staff? Navy के Chief कौन है? लिखो So Vice Admiral Tarun Sobti Deputy Chief of Naval Staff बन गए है अच्छा ठीक है अब कैसे याद रखेंगे Tarun Sobti जी को? Sobti में Sob, Sob आ रहा है Sob यानि सुबक सुबक करोना सुबक सुबक करोना है ना Sob So Sob, इतना Sob गया, इतना Sob गया के पानी बन गया Navy की शिप चलालो उसमें ठीक है तो यह है आपके Deputy Chief Tarun Sobti जी और यह 1st October 2023 से इन उने कारबार संभाल लिया किसको रेप्लेस किया? Vice Admiral Sanjay Mahendru जी को किया है because वो रेटायर हो चुके है Then Navneet Munot, elected chairman of AMFI AMFI को मिले हैं अपने नए chairman, उनका नाम है Navneet Munot Navneet Munot और AMFI क्या है? Association of Mutual Funds in India Mutual Funds होते हैं न? Mutual Funds are subject to market risk वाला, जो Mutual Fund है So, उनकी association जो है AMFI उसके chairman मुनोत सहब बने हैं So, Mutual Fund, MU, मुनोत, MU, छोटा हिंटे काम कर जाएगा So, यह जो AMFI है 1995 में बनी थी headquarter है मुंबाई के अंदर नीरत चोपरा appointed Loris Ambassador So, Loris Ambassador दूसरे भारतिया जो कि Loris के Ambassador बनने हैं वो होते हैं नीरत चोपरा, इनसे पहले कौन बने थे? इनसे पहले युवराद सिंग बने थे 2017 के अंदर So, Loris is a global sports based charity है जिससे कि young जो लोग हैं उनमें मतलब charitable organization है Sports से चुड़ी हुई इतना समझे President appointed governors in Tripura and Odisha दो state हैं जिनको अपने नई governor मिले हैं त्रिपुरा को मिले हैं, Odisha को मिले हैं त्रिपुरा के पहले कौन थे? सत्य, देव, नारायन, आर्य थे लेकिन अब कौन हो गए? इंद्र सेना रेड़ी नलू तो अब त्रिपुरा को हम केसे याद रखते हैं? यह होता है ट्री तो इंद्र सेना रेड़ी इंद्र सेना रेड़ी है बारिश करने के लिए और आप कि भई बिल्कुल बारिश करें नल खोल दें उपर से और आप ट्री के नीचे बैठे हो कि करो बारिश में ट्री से बच जाओंगा ठीके? तो आप ट्री के नीचे बैठे हैं तो यह जो रगुबर दास है यह औरडी सीएम रह चुके हैं पहले जहार खंड के तो रगुबर दास जो रगुबर के दास होते हैं तो वो थोड़े ओड़े यानि लाइट रहते हैं वो बहुत चिंता नहीं करते हैं हर एक चीज की तो रगुबर दास इसका ज्यादा स्टॉंग हिंट नहीं मेरे पस थोड़ा ऐसे याद रख सकते हैं या फिर ऐसे भी कर सकते हैं आरडी आती हैं आरडी बुक से बहुत सारे बच्चे सिर्फ पास होने के लिए पढ़ते हैं स्कूल कॉलेजिस के अंदर तो आरडी से आप कर स तो गवर्नर से रिलेटेड कुछ आर्टिकल देख लेते हैं आर्टिकल 153 बोलता है कि गवर्नर स्टेट के अंदर होना चाहिए और एक गवर्नर दो स्टेट्स को भी हंडल कर सकता है आर्टिकल 157, 158 है जो कि eligibility requirement बताता है कि अगर किसी को गवर्नर बनना है तो क्या requirement है तो कोई भी office of profit hold करता हो नहीं होना चाहिए वो इंसान गवर्नर बनने के लिए eligible होका डॉप्टर मीनेश शाह, डॉप्टर मीनेश शाह, elected to board of international dairy federation, अभी already national dairy development board के CMD है यानि chairman and managing director है डॉप्टर मीनेश शाह, NDDV, national dairy development board, dairy यानि दूद से related है और मीनेश मीन मचली से related समझ लीज NDD के head CMD कौन है मीनेश शाह है, अब इनको elect किया गया है board of international dairy federation, यह achievement के तौर पे appointment हुआ है, और इंडिया के अगर हम बात करें global milk production में तो 23% से भी जादा global milk production इंडिया के अंदर होता है और इसी के साथ साथ ही जो international dairy federation के हम बात करें यह कहां पे based है, Brussels, Belgium में है and he has been directed, sorry, elected to that board, तो बड़ा achievement है इंडिया के, संजय कुमार जोईन appointed CMD of IRCTC, IRCTC क्या है, IRCTC है, जो catering और टूरिजम वाला एरया है न, विंग है, रेलबेस का, इंडियान रेलबेस, catering and tourism corporation, IRCTC, इसके CMD यानी chairman and managing director कौन बन है, जेन साहब बन गया है, संजय कुमार जेन, क्यों बन गया है, ऐसे ध्यान कर दीजिए कि भई, ट्रेंज बेंज में प्रॉपर जेनियों को जेन खाना ही मिले, या वेजिटेरियन में नॉन्वेज की mixing ना हो जाए, इन सब का ध्यान रखेंगे जेन साहब, because he'll be very particular, because जेन community बहुत पर्टिकिलर होती है, अपने food को और वेजिटेरियन preferences को लेकर के तो ऐसे ध्यान रख सकते हैं, headquarter का है, IRCTC के New Delhi में है, 1999 में बनी थी, अशोक वासवानी is next कोटक महिंद्रा बैंक CEO अभी बने नहीं है, next है यानि announcement, मतलब ये speculation बहुत strong हो गया है, एक तरह से declared है कि यही बनेंगे अगले CEO कोटक महिंद्रा बैंक है, लेकिन अभ कि जो कोटक महिंद्रा बैंक है, उसके अगले CEO कौन बनेंगे, एवी अशोक वासवानी जी बनेंगे, अभी आपकी friend circle में किसी भी वासवानी को जानते हैं, किसी अशोक को जानते हैं, तो बहुत अच्छा तरीका रहता है कि कोटक महिंद्रा बैंक के CEO के तोर पे उनको वह बैठा हुआ, देख लेजे, जब भी आप अपॉइन्मेंट याद करते हैं, अगर उस व्यक्ति के नाम से जुड़ा हुआ, किसी भी व्यक्ति को जानते हैं, वो fictional character हो, किसी मूवी में, सीरिल में देखा हुआ हुआ, या फिर आपके नोन में कोई ऐसा नाम से व्यक्ति हो, इसी अपॉइंट से राजकुमार राओ आइकन, अब देखो, एक चीज समझो, यह कोई बहुत बड़ी नियर्स रही है, क्यों नहीं है, विकज ऐसा नहीं है कि एलेक्शन कमिशन ने अपकेला नाशनल आइकन किसी को अपॉइंट किया हो, नहीं, अल्रड़ी पहले भी पॉइंट कुमार राओ आज नाशनल आइकन, क्यों, क्योंकि उनकी मूवी थी, जिसके चलते उन्होंने कौन सी मूवी थी, वो न्यूटन, न्यूटन मूवी के अंदर, N-E-W-T-O-N, है न, उसके अंदर उन्होंने इलेक्शन से रिलेटेंट रोल प्ले किया था, तो कौन है हमारे कमिशनर, राजीव कुमार जी, शॉट न्यू सेक्शन पे आते हैं, स्विस वाच मेकर राडो, रेडो या राडो जैसे भी आप इसको परनाउंस करें, तो रेडो जो है, उसने किसको लिया है, ब्रैंडम मैस्टर, कुट्रीना काफ को लिया है, देन आओडी, आओडी जो कार ब्रैंड है, उसने विरात कोली को अपना ब्रैंडम मैस्टर, नुक्त किया है, अपॉइंट किया है, देन SBI, रोप्स क्रिकेट आइकन, MS धोनी, आज ब्रैंडम मैस्टर, SBI, रोप्स यानि लिया है, ठीके तो रोप्स से कोई मतलब नहीं है, आपको, इस चिप्स जो होती है, लेस चिप्स, सो उसके भी ब्रैंडम मैस्टर, धोनी को वापस से बनाया गया, तो यह हो जाता है, अपॉइंटमेंट का सेक्शन कम्प्रीट, ठीके जी, यहां तक कोई प्रॉब्लिम नहीं आई होगी, ठीके, तो बुक्स और अउथर्स कम्प्री क्वेरी क्वेस्टन होते हैं, तो यह हेल्प लाइन नंबर है आपके लिए, 9929507407, ठीके, वाट्साप कर सकते हो, पॉल कर सकते हो, टाइमिंग बता देती हूं, मौनिंग 10 तू, इवनिंग 6, ठीके, सो मंडे टू साटड़े ही कॉल कीजिए, संडे आपको इस पर पर्चम रिलेटेड कुछ भी है, तो यहाँ एड्रेस कीजिए, नहीं तो यह इमेल आइडी तो है ही, उसके अलावा किसी भी एग्जाम की तयारी कर रहे हो, गाइडेंस चाहिए, मैं मैंने अभी तयारी शुरू की है, कैसे पढ़ूं, कौन सी बुक से पढ़ूं, पर्च राखा गया है कॉलिंग के लिए, वाटसाप के लिए, ठीक है, चलते हैं, नोबेल प्राइस 2023 इन मेडिसीन और फिजियोलजी, कितनी काटेगरी के अंदर नोबेल प्राइस मिलता है, ठीक है, स्वों चाहिए काटेगरी में सबसे पहली काटेगरी आ रही है, मेडिसीन या उसके अंदर Nobel Prize 2023, अब मैं यहीं पर बता दूँ कि एक वीडियो अलग से बनी हुई है Nobel Prize के उपर, आप जायेगा Current GK प्लेइलिस्ट में चानल के उपर और वहाँ पर देखेगा Nobel Prize 2023 जिसमें Current Static PYQ सब कुछ डिसकास किये गए हैं, तो पूरा Nobel Prize आप वहाँ से तयार कर सकते ह अब इचाहो, बढ़ने चेह, सब कुछ, यहां पर हम सरफ 2023 Current Affair के अंगल से बात करेंगें, कि मेडिसन और फिजियोलोजी के अंदर, कैटलिन, कैरिको, आंड्रिव वीजमिन को 1x2, 1x2, यानि इनको इन दोनों की जोडी को यह अवार्ड मिला है, 1x2 शेयर हो जाएगा, त पहले तो यह संझो, क्यों मिला भई, क्योंकि जो COVID-19 related इनों ने effective mRNA vaccine के ऊपर काम किया, vaccine बनाना पॉसिबल हो पाया, वो इनके development के वज़े से था, तो अब जो COVID-19 आया था, वो तो हम सब का कतल ही कर रहा था, एक तरह से, K-A-T-A-L कतल कर रहा था, wise men क्या करेगा, vaccine तो Kathleen and Wiesman को मिल जाएगा, physiology and medicine में, ठीके जी, all right, आगे बढ़ते हैं, for physics, so second category आप देख रहे हैं, physics, physics में तीन लोगों के एक team थी, जिसको यह मिला है, 1 by 3 share हो गया, Pierre Agostini, Frank Cross and Ann Lulia, Ann Lulia, इनको क्यों मिला है, क्यों मिला है भी important है, इस point को आप छोड़ नहीं सकते हो, study of electron dynamics in matter, so matter के अंदर electrons किस तरह से function करते हैं, क्या उनके dynamics होते हैं, उसके उपर होना रिसेर्च की, so Pierre Agostini, Frank Cross and Ann Lulia, so PFA, males हो गे रहे हैं, हम लिखते हैं, please find attached, PFA, so P physics का ही है, कैसे याद रखे, P से ही physics हो जाएगी, और PFA आप याद रख सकते हो, कि physics के जो तीनों और PFA से मिले ह हो जाएंगे, Frank हो जाएंगे and Lulia, कहा गए हमारे Ann Lulia, ठीक है, तो PFA से आप याद रख सकते हो, all right, आगे चलते हैं, then coming over to chemistry, third category आगई, chemistry, medicine, physiology हो गया, physics हो गया, chemistry, chemistry के अंदर, मोंगी, G. Bondi, Lewis E. Bruce and Alexei I. Ekimov, right, तो हम MLA, MLA, MLA से क्या होगा, मोंगी हो जाएंगे M से, Lewis हो जाएंगे L से, Alexei I. Ekimov हो जाएंगे A से, so MLA, हमारी जो chemistry lab है, ये किसी बच्चे ने hint, technique contribute की थी, जब हम Nobel Prize वाला पढ़ रह थे, कि हमारी स्कूल में जो chemistry lab है, वो किसने डोनेट किये, वो किसी MLA ने, Member of Legislature Assembly होता ने, एक MLA ने डोनेट किये, तो आप MLA से ऐसे याद रख सकते हैं, ये मैंने abbreviation बता है, नहीं तो आप ऐसे भी बोल सकते हो, कि भई, आप एक movie देख रहे हो, एक movie और आपने मांगी, आपने मांगी, बु की coffee, आप एक movie देख रहे हो, time, मांगते ही, मांगते हो, ये कौन सी chemistry आपकी movie से, तो ऐसे भी हो जाएगा, और इनको क्यों मिला है, क्यों मिला है, for the discovery and development of quantum dots, quantum dots के ओपर इनके study के लिए, they have received the Nobel Prize in Chemistry, then Nobel Prize in Literature, Nobel Prize in Literature, One Fosse, इसको John Fosse नहीं बोलते है, One Fosse, so One Fosse, जो नॉर्वेन author है, उनको मिला है, तो लिट्रेचर में बहुत लोग फस जाते है, इते लंबे-लंबे thesis और theories, और biopics, और biographies, ये सब याद नहीं होती है, उनको, तो लिट्रेचर में बहुत लोग फस ते है, तो यो आप याद इन्होंने जो भी innovative plays and prose लिखे है, और जो भी कुछ नहीं कहा जा सकता है, इन्होंने अपने praise and prose के थू कहा है, उसके लिए इनको ये मिला है, then Nobel Peace Prize, next category कौन सी आ गई, Peace, 5th category, तो अभी तक हमने देखा, Medicine, Physiology, Physics, Chemistry, Literature, Peace, ठीक है, ये 5th हो गई, Peace Prize मिला है, Iranian activist Nargis Mohamadhi, so Peace Nargis, same same sound कर रहा है, और ये अलड़ी 10 year sentence काट रही है, ये प्रिजन के अंदर है, जब इनको ये award अनौन्स किया गया है, और जो भी इरान के अंदर, women rights और जो oppression होता है, women के against particular, उनके खिलाफी human rights और women rights के लिए अपना पुरा मोहिम चला रही है, उसके चलते हैं, इनको ये Peace Prize मिल है, and finally, sixth category होती है, economics के अंदर, उसका पूरा टाइटल है, Sveriges Rixman Prize in Economics, Sciences in the Memory of Alfred Nobel, ये पूरा टाइटल है, ये पूरा टाइटल है, शौट में बुलें तो economics का Peace Prize, इसको मिला है, वो मिला है Claudia Golden को, Claudia Golden, तो देखो, gold हमारी economy में gold बहुत important role play करता है, तो Claudia Golden से हो जाएगा, क्यूँ, क्योंकि advance, इन्होंने advance किया है, हमारी understanding of women's labor market outcome, women labor market outcomes, related इन्होंने अपनी economic studies की है, और उसके चलती इनको मिला है, तो gold और women labor market associate हो जाएगा, women women वाली चीज, चले, तो ये तो हो गए करन, थोड़ो सा fact में या भी बता देती हूँ, कि Nobel Prize तीन बार एक organization है, अकेली जिसको तीन पर Nobel Prize मिल चुका है, and that is, Red Cross, 17 में, 44 में, 63 के अंदर, कितने Indians हैं जिनको total आज तक Nobel Prize मिल चुका है, 9 Indians है, कितने हैं, 9 Indians है, और उन में से 2 हैं, जिनको Nobel Peace Prize मिला है, अबसे पहला तो Mother Teresa को, और फिर केलार सत्यारती को, सबसे रिसेंट मोस, Peace Prize, उसके अलावा, Rabindnaat Tegor जी को आगे चलते हैं आगे चलते हैं आगे चलते हैं स्वीडिश और नॉर्वें इंस्टूशन देते हैं अकडमिक कल्च्रल साइंटिफिक एडवांसर्स के लिए और अल्फरिड नॉबिल जो थे उनी की आदमिये उनी की विल से ये दिये जाते हैं पांच नॉबेल प्राइस जो हैं आगे बढ़ते हैं तो ये पूरा क्रक्स एक बार मोटे मोटे तौर पर हमने देख लिया आए हूप समझ इतना तो आगया होगा डीटेल में डेफिनेटली आपको पढ़ना चाहिए और उसके लिए यू विल हाब तो और वाच ताट वीडियो चलिए आगे बढ़ते हैं 2023 सास्त्र रामानजन प्राइस इन मैथमाटिक्स 2023 का शास्त्र रामानजन प्राइस मैथमाटिक्स किसको मिला है USA California University University of California के असिस्टन्स प्रोफेसर है रुज्यांग जांग रुज्यांग जांग इनको ये मिला है और यूजली ये जो शास्त्र प्राइस होता है मैथमाटिक्स के अंदर ये एक इनसान जो कि 32 येर से कम एज का है और रामानुजन जी जो थे उन्होंने जिन जन एरियास के अंदर अपनी स्टडी और रिसर्च की थी उसी सर रिलिटेड अगर कोई काम कर रहा है तो ये दिया जाता है रामानुजन जी की ब़र्ट अइनिवर्सरी जो दिसेंबर 22 को पढ़ती है तब ये अनौन्स किया जाता है और ये शास्तर उनिवर्सटी कहा है तमिल नाडू के अंदर है तो ये उनिवर्सटी इस प्राइस को देती है कब से दिया जा रहा है 2005 से दिया जा रहा है और इसके अंदर 10,000 उस डॉलर का प्राइस मनी है with a citation citation यानी तरह से प्रशस्ती बत्र होता है ठीकी तो ये जो details होती है ना किसी भी award की यहाँ से usually आपको question देखने को मिल जाता है particularly अगर आप civils वगर exam दे रहा है ठीकी चली Sodao Murthy becomes the first woman to get global Indian award global Indian award जीतने वाली पहली महिला या पहली woman rather not मतलब वह हो गया पहली महिला पहली woman वो बन जाती है Sodao Murthy और ये कौन देता है Canada India Foundation देती है इसी के साथ साथ Sodao Murthy जी के बारे में भी देखे कि इनको पदमश्री मिल चुका है 2006 के अंदर eminent tamil author Ambae eminent tamil author Ambae ये इनका popular name ही और इनका actual name कौन सा है by birth name C.S. Lakshmi इनको मिला है Tata Literature Life Lifetime Achievement Award for 2023 ये पहले भी एक बार popular हुई थी particularly अपनी वर्क के लिए जब इनको मिला था साहित्य Academy Award 2021 इनकी novel जिसको अगर आप translate करो इसके नीम को तो a red-necked green bird है और अगर इनी की भाषा में पढ़ो मैं कोशश करूँगी सिवापो काजथ्थुदन औरू पच्चाई परवई ठीक है तो ये इनकी novel के लिए साहित्य Academy Award जी चुकी है अब इनको Tata Literature Lifetime Achievement Award मिला बाल साहित्य पुरसकार in money puri language for the lip non-metham अब देखे ये साहित्य Academy Awards जो होते हैं उनके अंदर बाल साहित्य पुरसकार भी होता है बाकी सारी categories में announce हो गया था money puri में announce उस समय नहीं हुआ था तो अब ये अलग से announce किया गया है तो अब उसी award को पहले हम देखते हैं फिरम बाकी सारी चीज़ें भी देखेंगे जैसे साहित्य अकादमी पुरसकार 22 languages के अंदर दिये जाते हैं right as well as English and Rajasthani में इसी तरह से बाल साहित्य पुरसकार भी इन्हीं काटेगरीज में दिये जाते हैं 22 languages which are recognized as per 8 schedule of Indian constitution and English and Rajasthani और इसमें मनीपुरी जो language है उसके लिए बाल साहित्य पुरसकार किसको मिला है दिलिप लॉंग मैथम जी को अब ऐसा नहीं किसे बच्चे को मिलता है यह नहीं अगर आपने चाइल्ड काटेगरी के लिए राइटिंग की हैं आपने जो नॉबल गेरा लिखे वो बच्चों के लिए टागेटेड है तो इसमें आपको काउंट किया जाता है इनकी बुक का नाम थोड़ा डिफिकल्ट है आई ए एन से याद रख सकते हैं आप भे कजी तीन लेटर से है इबेमा, आमसूं, बेमा I might be pronouncing it wrong quite a possibility because vernacular language है मनिपुरी में होगी so यह जो अवाड है 2010 के अंदर शुरू किया गया था और यह देखी, यह पूरी एक लिस्ट है आपके पास, जिसमें कश्मीरी भाशा में इस साल कोई अवाड अनौंस नहीं किया गया और मनिपुरी में लेटर डिकलेर किया जाएगा ऐसा कहा गया था मा की सारे अनौंस कर दिये गये था तो मनिपुरी में अवाड अनौंस हुआ है आप देखे, इन में जो पूछ लिए जा सकते हैं यूशली वो हिंदी और इंग्लिश वाले पूछ लिए जा सकते हैं तो हिंदी वाला आप देखे, सूर्यनात सिंह को बाल साहित्य पुरसकार कोटुक एप के लिए मिला था और अगर आप देखेंगे, इंग्लिश कहा गई इंग्लिश ये रही, सुधामूर्थी जी की थी इंग्लिश ये रही, सुधामूर्थी ये दो इंपॉर्टन्ट होते हैं विकास बागी सारी लैंग्विज उसका पूछे जाने की चांसे कम होते हैं विकास बागी से चाहे हैं तो सोरे वांचम इनकी एक बुक है, जिसके लिए सिवसंकरी जी को इस सरस्वती सम्मान 2022 मिला है. सरस्वती सम्मान बेसिकली के की विल्ला फांडिशन देती है और इस बार कौन सा एडिशन था? 32 नंगमर का एडिशन था, 22 जो इंडियन लांगविजिस होती हैं, उनमें अगर आपने आपने लिटरी वर्क किया हुआ होता है, तो उसके लिए आपको दिया जाता है और 15 अगर इटालियन है, उसके मिलाए耗 प्रेजीटल कलर यह निशान जिसे हम बोलता है, वो क्या होता है मिलिटरी की किसी भी इंडिविजल यूनिट को मिलने वाला सबसे हाइस्ट अणर होता है, प्रेजिटिन कलर और इसकी जो परेड थी, प्रेजिटल की कुमाओ रेजिमे Center प्रानी के इंदर की गई President Color Award like I told you highest honor होता है जो किसी military unit of India को मिलता है इसको निशान भी कहते हैं President of India देते हैं minimum 25 साल की service उस particular unit की होनी चाहिए और इसकी शुरुआत यानि इस award को सबसे पहले 1951 में दिया गए MRPL secures best innovation in refinery award for 22-23 what is this MRPL so this is Mangalore Refinery and Petrochemicals Limited MPRL को again मिला है best innovation in refinery award और 26th energy technology meet के दोरान इसका announcement किया गया ठीक है ये award दिया गया Mangaluru के अंदर headquarter है 88 के अंदर ये बनी थी MRPL 69th national film awards ओ येस इस पर national film awards भी announce हुए थे तो वो भी हम देख लेते हैं प्रेजडेंट मुर्मू साहब ने साहिबा ने ये दिये और जो lifetime achievement award अच्छे कौन से साल के लिए दिये गए कौन से साल के लिए 2021 के लिए ये दिये गए है अल्राइट एंड और 69th दो साल का गैप क्यूं आ गया कोविट की वज़े से दो साल का गैप आ गया तो कौन से एडिशन रहा इस बर नाशनल फिल्म अवार्ड का 69th एडिशन रहा वहिदा रह्मान जी को लाइफ टैम अचीवमेंट मिला बेस्ट आक्टर अलु अर्जन पुष्पा दराइस मुवी के लिए बेस्ट आक्टरस शेर हुआ है आल्या भट गंगुबाय काथ्यावाडी और कृति सानन मिमी मुवी के लिए बेस्ट सपोर्टिंग आक्टरस पल्लवी जोशी कश्मीर फाइल्स के लिए बेस्ट सपोर्टिंग आक्टर ट्रिपाठी जी पंकस ट्रिपाठी फॉर मिमी ये पिक्चर एक है वहां की चलिए बेस्ट फिल्म आप देखिए फिल्म ना सिर्फ बेस्ट फिल्म बोलने से ना एक्जाम में आपसे पूछा जाएगा ना आपको आंसर ध्यान रखना है आपको कैटेगरी पता होने चीए बेस्ट फिल्म आफ दे इयर ठीक है बेस्ट फिल्म मिला है रॉकेटरी द नाम भी इफेक को जो की आर मादवन की डिरेक्टेड है उनीक मूवी है फिर बेस्ट पॉपिलर फिल्म प्रोवाइडिंग वोलसम एंटरेन्मेट ये एक काटेगरी है जो आरारार को मिला है देन बेस्ट फिल्म और नाशनल इंटीगरेशन तो देगो बेस्ट फिल्म बेस्ट फिल्म बोलोंगे तो काम नहीं चलेगा ये आपको पूरा नाम पता होना चे तो कश्मीर फायल जो की विवेक अबने होतरी ने ट्रेक की है उनको नर्गिस दत्ध अवाड ये पूरा है ना नर्गिस दत्ध अवाड फोर बेस्ट फिल्म और नाशनल इंटीगरेशन बेस्ट फिमयल प्लेबाग सिंगर गया है श्रिया गुशान को इन बेस्ट कुर्योग्रफी गया है आरारार को आप मजे बताएंगे बेस्ट मेल किसको मिला है और रेच लिमिटेड ओनर व्ट गोलन पिकोड उवड in risk management आर एसी जो की हाल ही में एक्षिलन्स होई है। So REC Limited को Golden Pickup Award Risk Management के अंदर दिया गया Golden Pickup Award basically इंडिया में शुरू हुआ था लेकिन International Recognition इसको मिला है Corporate Sector के अंदर जो भी Excellence होता है किसीने किसी Environment से Related अगर आपने कुछ Water Savings के साथ अपना पूरा काम किया है या Environmental Pollution को Curb करते वे काम किया उन सब एरियास के अंदर दिया जाता है Vivek Kumar Devgan is the Head of REC Tamil Nadu Tops in Using Telecommunication Technology in Mental Health So Mental Health में Telecommunication Technology यानि आपने कितने polls किये हैं Patients को Support देने के लिए Telecommunication में आप कितना आगे रहे हो Mental Health Services Provide करने में उसमें Top कौन से State ने किया है Larger State Categories में Tamil Nadu ने किया है So Mental Health Conclave हुआ जो World Mental Health Day पर और्गनाइज हुआ कब आता है World Mental Health Day याद करवा चुकिए है Important Days में पुछूँ आप से चली बताएए बताएए World Mental Health Day कब आता है तो COVID के side effects एक यह भी रहे है कि भरी बहुत mental health issues होए लोगों बहुत सारे लोग को खोया है उसके अलावा डिजिटल टाइम इतना बढ़ गया उसके विज़े से पर डिप्रेशन and everything is there So उसके चलते जो टेली मानस services है वो प्रोवाइट की जाती है जिसमें free mental health services इंडिविजोल्स को दी जाती है ठीक है तो larger state category में तमिल नाडू ने highest number of calls नाशनल टेली mental health program के तहट किये है उसके बाद महाराष्टा उत्तरप्रदेश सेकंड थर्ड पे आए अगर हम smaller states की बात करें तो तेलंगाना ने टॉप किया है अगर हम north eastern category में बात करें असम ने किया है तो UNCTAD के हमने बात की है तो यह organization क्या काम करती है United Nations Secretariat का पार्ट है जोकि trade, investment और जो भी developmental issues है उनके अंदर involved रहती है headquarters के Geneva, Switzerland में है जितनी भी trade and development से related UN bodies या organization होंगी वो सब Geneva है, Switzerland में headquartered है 1964 में इसका formation हुआ था Secretary General Rebecca Grinspan So Rebecca Grinspan, the first woman to serve UNCTAD's Secretary General Durga Bharat Samman Awards Durga Bharat Samman Awards चार लोगों और institutions को दिये गए साइटेशन होगे रहा जो मिलता है That was presented Then इसरोप को चंदरयान मिशन के चलते दिया गया विश्वभारती को जो education में जो contribution करते हैं इसरोपारसी, that is garden research, shipbuilding and engineers इनको shipbuilding के context में जो आने achievements के हैं और यह first edition रहा इस सम्मान का First edition यानी पहली बार दिया गया Then highest scientific award of USA given to two Indian Americans USA के science and technology field का सबसे highest award दो Indian origin individuals को मिला है या Indian Americans को मिला है Ashok Gadgil and Subra Suresh Subra Suresh और US President Joe Biden है उन्होंने यह award इनको दिया है National Medal of Technology and Innovation Then CJI receives Harvard Law School's Award for Global Leadership हमारे Chief Justice जो है इंडिया के चंदरचूर जी सिंग क्यों बोला थाने पताने उनको Harvard Law School का सबसे highest distinction है That is called Award for Global Leadership हो दिया गया है और इन्होंने अपना जो master's है law में वो यहीं से किया था ठीक है? चलिए जीना महिसा अमीनी विंस EU साखरोव प्राइस 2023 महिसा अमीनी जनकी हत्या कर दे गए थी for showing her hair, RM का जो पूरा women empowerment या women liberation का जो movement है वो इनकी death के बाद बहुत तूल पकड़ गया था जनी बहुत aggressive हो गया था तो उन्हीं महिसा अमीनी को award दिया गया है European Union का सखरोव प्राइस जो की इससे पहले किन लोगों को मिला हुआ है? अगर हम popular नाम देखे तो Malala Yousafzai को मिला है, Nelson Mandela को मिला है अब महिसा अमीनी के नाम भी ये announcement किया गया है और ये उन्हीं लोगों को दिया जाते हैं जन्होंने अपनी लाइफ डेडिकेट कर दिया है for human rights or freedom of thought and she was considered one such individual then army confers best green military station awards best green military station so कोई ना कोई green initiative वहाँ पे होते हैं तो best green military station award किसको मिला? उद्धमपुर military station को और ये किसने दिया? आर्मी चीफ जेनरल मनोज पांडे जी ने confers किया है इसी के साथ साथ जो Mika ने military station है उसको best transformative station या जो जसने की पूरी अपनी काया पलट किया हो इसी के साथ साथ मनोज पांडे जी जेनरल जो है उन्होंने COAS flight safety trophy for the year 22-23 भी दी 671 Army Aviation Squadron RNO को और ये जो आपको Army Aviation Corps है न ये youngest arm है Indian Army का सबसे youngest नीटा Ambani is 2023 US ISPF Global Leadership Award Philanthropy Champion अचा ठीक है जी US ISPF Global Leadership Award में Philanthropy Category के इंडर champion कौन बना है या जी किसको मिला ये अवार्ड नीटा Ambani को मिला ये अवार्ड देता कौन है Basically क्यों मिला है इनके जो social work related जो भी activities करती है उसके चलते इनको मिला है US India Strategic Partnership Forum है US ISPF उसने ये अवार्ड दिया है नीटा Ambani को फिर हम आते है शॉर्ट नीज काटिगरी के उपर तो एक TV सीरीज आई स्कूप नाम से ठीक है स्कूप और उसको बेस्ट इंडियन इंडियन नहीं सारी बेस्ट एजिन टीवी सीरीज का अवार्ड मिला है बुसान इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिवल में और उसमें जो लीड रोल प्ले किया था करिश्मा तन्ना ने उनको बेस्ट आक्टरस मिला है यह जो सेरीज थी किस ने डिरेक्ट की थी हांसल महताने अपार्ट फ्रम दाट डॉक्टर जोईता गुपता जोकी इंडियन ओरिजन के प्रोफेसर है युनिवरस्टी आफ आमस्टरडाम में उनको डच स्पिनोजा प्राइज मिला है for her contribution to climate change ठीक है so इसके साथ हमारी एक बहुत बड़ी काटिगरी जिसने मझे बहुत बहुत एक्जास्ट कर दिया because अभी I'm not in full strength and vigor कोई बात नहीं एक छोटी सी काटिगरी लास बचती है यह वाली काटिगरी हो चुकी ए खत्म अवार्ड वाली अब हम चलते हैं ओबिच्वरीज पे राइट I really hope whatever I'm teaching it is making sense to you आपको समझ में आ रहा है do not go to the energy factor I might not be that enthusiastically involved but I'm trying my level best to teach you today अब हम आते हैं ओबिच्वरीज लास्ट सेक्शन चोटा सेक्शन है पर important है तो ध्यान देंगे particularly one day exam का निधन हो गया अब ये कौन थे क्या क्या पॉजिशन पर रह चुके examiner क्या पूच सकता है इनकी life से related तो 11th CEC इंडिया के रहे हैं 96-2001 के दौरान बीच में रहे हैं पर्मविभूशन इनको 2000 में मिला था year 2000 में civil servant के तौर पे exceptional services अपने दे थे और ये परहापस first former CEC थे जिन्होंने की politics को जॉइन किया था और ये राजसभा में एंटर हुए उसके बाद ये union sports minister बने 2008 के अंदर पदमिश्री अवार्डी दया भाई शास्त्री ठीक है not दया भाई दया भाई है वैसे इनका उसके अलावा पहले ये देखते हैं कि ब्रहमर्श्री संस्कृत महाविद्या लेनाडयाद में इन्होंने उसकी स्थापना की थी पदमिश्री 2016 में इनको मिला literature और education की field से related so संस्कृत के बहुत बड़े scholar थी तो उसी से related इन्होंने अपने education के अंदर contribution दिया बिशन सिंग बेदी बिशन सिंग बेदी नाम सुना होगा बिशन सिंग बेदी क्रिकेट से जड़ा हुआ नाम बिल्कुल तो legendary Indian spinner he died at 77 1976 के अंदर इनको कप्तानी मिली थी Indian team की और इन्होंने कप्तानी किस से ली थी इनको मिली थी और उसके बाद captain रहे इंडिया के 22 tests में ODI India का जो India's first ever one day international against East Africa 1975 में जो खेला गया उसमें भी यह कप्तान थी पदमिश्री इनको मिल चुका है 1970 के अंदर उसी के साथ साथ CK NIDO Lifetime Achievement Award 2004 के अंदर मिला था विशन सिंग बेदी रिनों बांगलादेशी साइंटिस सलिमुल हक passed away at 71 बांगलादेशी साइंटिस पर्टिकलरली climate change को ले करके इन्होंने बहुत contribute किया है climate change exponent रहे है last year इनको order of British Empire भी से भी सम्मानित किया गया था then बैजनात अगरवाल जो कि ट्रस्टी है गीता प्रेस गोरखपुर के he has passed away गीता प्रेस गोरखपुर न्यूज में आई थी रिसेंट ले because Gandhi peace price for the year 2021 गीता प्रेस गोरखपुर को दिया गया था और गांधी price price के अगर हम बात करें तो 1995 में इसकी शिरुवात होती है जो भी गांधी जी के ideals या philosophy के ऊपर चलते हुए कुछ उत्रिश्ट contribution करता है उसको दिया जाता है individual हो या institution हो चलिए जो ये ओविचोरी के important section हो गए जाते जाते question आपके लिए छोड़ करके जा रही हूँ उसका answer comment section में देने की कोशिश कीजेगा जो अगला video हम लेकर के आएंगे national news and banking and finance उसके अंदर आप को ये मिलेगा ठीक है इसका answer Global Maritime India Summit 2023 was organized in which city यानि की Global Maritime India Summit 2023 का आयोजन किस शेहर में किया गया था इन चारों में से क्या है सही answer do write down in the comment section see you very soon in another video तब तक I really hope I am able to recover well and you also take good care of yourself see you very soon, bye-bye